डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 15 अगस्त 2022 मंडे यानी कि सोमवार के दैनिक राशिफल के बारे में। एक सामान्य सा विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। राशिफल की तरफ हम अवश्य अग्रसर होंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। शुरुआत से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव या ओम नमः शिवाय अवश्य लिख के जाइएगा। 15 अगस्त 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी चतुर्थी, नक्षत्र रहेगा उत्तर भाद्रपद, योग रहेगा धृति, करण रहेगा बाव, वार रहेगा सोमवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:51 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 7:01 PM पर। चंद्रमा मीन में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा उत्तर भाद्रपद और सूर्य देवता कर्क में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा अश्लेषा। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:25 AM से 5:08 AM, Abhijit मुहूर्त 12 PM से 12:53 PM और अमृत काल 4:29 PM से 6:01 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 7:30 AM से 9:09 AM और गुलिक काल 2:05 PM से 3:44 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि घर से निकलना है तो एक बार शिव चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था दिन का पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के। Mesh Rashi के जातकों से यही कहूँगा कि दूसरों की हेल्प करने से पहले अपनी हेल्प किया कीजिए। दूसरों के बारे में इतना सोच रहे हैं कि अपने बारे में भूल जाते हैं, इस चीज़ पर गौर कीजिएगा। ठीक है, ह्यूमैनिटी या दया भाव ये सब अच्छा होता है, करना भी चाहिए, लेकिन इसके चक्कर में कभी-कभी आप अपना ही नुकसान करा लेते हैं। थोड़ी समय मोटिवेशन की ज़रूरत है आपको जीवन में आगे बढ़ने के लिए, और वो मोटिवेशन आपको खुद ही ढूंढनी पड़ेगी। किसी बड़े कार्य को करने का प्रयास कर रहे हैं, अभी लगे रहिए, उस चीज़ में प्रयास करते रहिए, आने वाले समय में आपको अवश्य अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, दिन अच्छा है। यदि गवर्नमेंट से संबंधित किसी चीज़ में काम, किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। थोड़ा जल्दबाजी से बचिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, इधर उधर की बातों में इन्वॉल्व मत होइएगा, जिसको ऑफिस गॉसिप कहते हैं, उससे आज दूर रहिएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आज बहुत अच्छा दिन है, लाभ होगा क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा। लव लाइफ, थोड़ा फोकस लाइए अपने रिलेशनशिप पर। ऐसा लग रहा है इतनी सारी डिस्ट्रैक्शंस हो गई हैं कि जो रिलेशनशिप का मूल तत्व होता है यानी कि प्यार, विश्वास, वो कहीं धूमिल हो गया है। वैवाहिक जीवन एक दूसरे को समझने का दिन है, नकारात्मकता से निकलने का दिन है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा अपने पैशन को भी टाइम दीजिएगा, उससे माइंड भी फ्रेश रहेगा। कोई भी हॉबी है उसको आज कीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको वात रोग तंग करेंगे, थोड़ा बॉडी में पेन ज़्यादा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो कार्य क्षेत्र में आज ऊर्जा अच्छी रहेगी, उसका यूज़ कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत, यानी कि वृषभ की तरफ। आज इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग रहेगी और एक साहस रहेगा आपके अंदर जो आपको कई जगह पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित भी करेगा और जो भी विघ्न है आप उनको भी आराम से पार कर जाएंगे। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है वैसे आज का, लेकिन एक बैलेंस लाने की ज़रूरत है आपको अपनी ऊर्जा में, अपने कार्यों में। किसी एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा फोकस रहता है, इसलिए एक बैलेंस नहीं आ पा रहा है। इस पर काम कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं यदि आ, पूरा आपके पास श्योरिटी है, असर्टिवनेस है, अथॉरिटी है कि हाँ मुझे पता है इस चीज़ में इन्वेस्ट करना है, तो आज कीजिएगा, अच्छा दिन है। एक बैलेंस की कमी, जैसे मैंने शुरू में कहा, वो बार बार आ रही है आपकी कुंडली में। ऐसा लग रहा है कि या तो किसी एक व्यक्ति को सारा अपना ध्यान दे रहे हैं या किसी पर्टिकुलर कार्य पे अपनी सारी ऊर्जा नष्ट तो नहीं कहूँगा, लेकिन वहीं पर लगा रहे हैं। इससे थोड़ा बचिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है, कंटेंटमेंट रहेगा, करियर सेटिस्फेक्शन प्राप्त होगी। बिजनेस, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, अचानक से थोड़े नुकसान हो सकते हैं, थोड़ा नेगेटिव दिन है बिजनेस के लिए। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अत्यंत लाभकारी दिन है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए अच्छा दिन है। रिलेशनशिप में एक सकारात्मक ऊर्जा रहेगी। वैवाहिक जीवन प्रॉब्लमेटिक है, हो सकता है थर्ड पार्टी सिचुएशन के बारे में आपको पता चल गया हो या आज चलेगा। थोड़ा सा नेगेटिव दिन है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा अपने इमोशंस पर कंट्रोल करके रखिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो ये बहुत अच्छा है, भाग्य का साथ आज मिलेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नाइन, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। आर्ग्यूमेंट से बचिएगा। वैसे दिन अच्छा है, कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है, लेकिन वो जो आर्ग्यूमेंट्स वाली बात मैंने कही है उससे थोड़ा बचिएगा। अगर यात्रा कर रहे हैं तो बहुत बच के जाइएगा, अगर अवॉइड कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, वरना अगर यात्रा करनी ही है तो बहुत संभल कर कीजिएगा। थोड़ा सा नकारात्मक दिन यात्रा के लिए दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि जीवन में कुछ बदलाव आ रहे हैं, आप उनको हैंडल नहीं कर पा रहे हैं। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, ठीक ठाक दिन है, अगर अवॉइड कर सकते हैं तो कर सक कर लीजिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि नेगेटिव दिन है, लेकिन शायद आपका इन्वेस्टमेंट स्टक हो जाए आगे चलकर, तो आज का दिन आप अवॉइड कर सकते हैं। गुस्सा थोड़ा ज़्यादा रहेगा, वो भी शाम के समय, इससे थोड़ा बचने का प्रयास कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है। अगर कोई ऐसा काम करते हैं जहाँ पे पूरी टीम इन्वॉल्व होती है तो सबका साथ मिलेगा, अच्छा दिन है। बिजनेस में भी दिन तो अच्छा है, लेकिन वही जो मैंने गुस्सा कहा था वो आज आपके बिजनेस में भी रिफ्लेक्ट होगा और हो सकता है आपका अपने किसी पार्टनर से या क्लाइंट से झगड़ा हो जाए, तो उसका गुस्से पे कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, नॉर्मल सा दिन रहेगा रहेगा। थोड़े एफर्ट आप कम लग रहे हैं, कर कम कर रहे हैं ऐसा लग रहा है अपने पार्टनर के प्रति या अपने रिलेशनशिप के प्रति, और वो चीज़ धीरे धीरे कर कर आपके पार्टनर के मन में आ रही है और आगे चलकर प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़ा सा उनको प्रायोरिटी देना शुरू कर दीजिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, अच्छा दिन है, एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा आर्ग्यूमेंटेटिव कम रहिए, हर चीज़ में बहस कर रहे हैं और उससे अपनी ही ऊर्जा वेस्ट कर रहे हैं, इस चीज़ पर काम कीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, हाई बीपी तंग करेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम स्थान अत्यंत बली है, तो सुबह का जो समय है थोड़ा अनिश्चित रहेगा। वहाँ पर जैसे मैंने कहा किसी से अगर बहस होती है तो उसको आपको अवॉइड करना है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम शंकराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक आपका चार, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं cancer यानी कि कर्क की तरफ। दिन अच्छा है, लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का यदि मौका मिलता है तो उसको हाथ से जाने मत दीजिएगा। ऐसा लग रहा है बार बार ऐसे मौके आते हैं लेकिन आप उसका लाभ नहीं उठा पाते। जहाँ तक अपने लिए स्टैंड लेने की बात है उसमें भी कमी है, कभी-कभी अपने लिए स्टैंड नहीं ले पाते। एटमॉस्फेयर आज अच्छा रहेगा, पॉजिटिव एटमॉस्फेयर रहेगा, लेकिन जल्दबाजी से बचिएगा। इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा दिन नहीं है क्योंकि भ्रमित हो जाएंगे, थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे और ये गलत हो सकता है, इसलिए इन्वेस्टमेंट अवॉइड कीजिएगा। जहाँ तक पैसे की बात है, आज का दिन बहुत अच्छा है। आज धन के संबंध में कहीं ना कहीं से कोई ना कोई अच्छी न्यूज़ आएगी। कोई पैसा रुक गया था शायद वापस आ जाए। जहाँ तक करियर की बात है, अत्यंत लाभकारी दिन है। भाग्य का साथ प्राप्त होगा आपको कार्यक्षेत्र में। बिजनेस एक बैलेंस लाना पड़ेगा हर चीज़ में, खर्चों में, पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ में, हर जगह बैलेंस की ज़रूरत है जो कहीं पे गायब है। लव लाइफ अच्छा दिन है, मन में जो भी भाव है व्यक्त करने के लिए अच्छा दिन है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, इमोशनल कॉन्टैक्ट, इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स इमोशनल बहुत रहेंगे और ये चीज़ आज आपको परेशान करेगी। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से सप्तम स्थान अत्यंत बली है। अगर आप किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो थोड़ा एक्सप्रेसिव रहिएगा आज। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका वॉयलेट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं Leo यानी कि सिंह की तरफ। थोड़ी कंटेंटमेंट की भावना ले आइए, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, इसके कारण थोड़ा डिसकंटेंटमेंट आ गई है जीवन में। थोड़ा सा इस पर काम कीजिए। ठीक है, अचीव करना चाहिए, एक एम्बिशन होना चाहिए, लेकिन उसके कारण फॉल्स एक्सपेक्टेशंस रखना भी प्रॉब्लमेटिक होता है। चीज़ों को आज समय के साथ आगे बढ़ने दें। इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी। दिन के मध्य भाग के बाद भाग्य भी आपका बहुत साथ देगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, आज का दिन अच्छा नहीं है। आज मार्केट स्टडी कीजिएगा या ऑलरेडी कोई एक पर्टिकुलर चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसके अल्टरनेटिव भी ढूंढने का प्रयास करेंगे तो अच्छा रहेगा। जैसा मैंने कहा, नवामसा कुंडली भी यही बता रही है कि शाम का समय या दिन के मध्य भाग के बाद का समय आपके लिए बहुत अच्छा है, उसमें भाग्य का साथ मिलेगा। करियर के हिसाब से थोड़ा सा बिजी दिन रहने वाला है। कार्य यदि करते हैं मंडे को, वैसे तो 15 अगस्त है, लेकिन जो लोग जॉब पर जाते हैं उनके लिए थोड़ा बिजी दिन रहने वाला है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, लेकिन थोड़ा अपने ऊपर विश्वास बढ़ाना पड़ेगा। लव लाइफ, अपने पार्टनर को कॉम्प्लीमेंट कीजिएगा, उनकी अच्छे पॉइंट्स को देखिएगा, नकारात्मक पॉइंट्स को अवॉइड कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, थोड़ा जागने की ज़रूरत है। आपको पता चल रहा है कि हाँ प्रॉब्लम है, लेकिन उसको अवॉइड कर रहे हैं। अवॉइड करने से कुछ नहीं होगा, प्रॉब्लम आगे जाके बढ़ेगी ही। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक ठाक दिन है, कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है जो थोड़ा भावनात्मक कर देगा। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका छठा स्थान अत्यंत बली है। रुके हुए कार्य यदि आज पूरा करने का प्रयास करते हैं, कई कार्य आपके पूरे हो जाएंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम शंभवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका ग्रे, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कन्या यानी कि Virgo की तरफ दिन अच्छा है, क्योंकि कुछ नई शुरुआत करने के लिए बहुत उत्तम दिन है। कुछ भी नई शुरुआत करना चाह रहे थे, बहुत समय से विघ्न आ रहे थे, वो सारी चीज़ें दूर हो सकती हैं। पैसों के हिसाब से भी अच्छा दिन दिख रहा है और यदि कुछ नकारात्मकता चल रही थी जीवन में, वो भी दूर हो सकती है। अब समय आ गया है कि आपको अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट करना है। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, अगर रिसेंटली कुछ नुकसान हुआ है तो उसको अपने ऊपर इतना हावी मत होने दें। स्पेशली उनके लिए कह रहा हूँ जो रेगुलर इन्वेस्टर हैं। नुकसान होता रहता है, प्रॉफिट होता रहता है, लेकिन अगर नुकसान हुआ है और उसको इतना दिल से लगा लिया है कि आगे बढ़ ही नहीं पा रहे, तो आज का दिन है उन चीज़ों को अपने मन से निकाल कर दोबारा एक प्लानिंग बनाकर इन्वेस्ट करने का। इन्वेस्टमेंट के लिए ठीक ठाक दिन है, नेगेटिव दिन नहीं है। आज आपकी एनालिसिस स्किल्स बहुत अच्छी रहेगी हर चीज़ के बारे में, तो थोड़ा जीवन के बारे में विचार कीजिएगा कि किस डायरेक्शन में जा रहा है। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है, कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा सा ईगो कम रखिएगा, स्पेशली जब अपने क्लाइंट्स से डील करते हैं। लव लाइफ, एक दूसरे को समझने का बहुत अच्छा दिन है।
जीवन में जब समय आगे बढ़ता है तो परिस्थितियां बदलती हैं, व्यक्ति बदलता है, व्यक्तित्व बदलता है, तो उसके हिसाब से जो बदलाव आ रहे हैं उनको समझने का प्रयास कीजिएगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, जो भ्रम की स्थिति चल रही थी आज दूर हो सकती है। स्टूडेंट्स, वाणी पर कंट्रोल रखिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। काफ़ी क्रिएटिव एनर्जी रहेगी आपके अंदर। आपके लिए उपाय ये है कि आपको ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। लिब्रा यानी कि तुला की तरफ इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, उसका उपयोग कीजिएगा। पॉजिटिव चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं, भाग्य का भी बहुत हद तक साथ मिलेगा, लेकिन इमोशनल बहुत रहेंगे, वो थोड़ा परेशान कर सकता है। इन्वेस्टमेंट के लिए पॉजिटिव दिन है, थोड़ा फ्रस्ट्रेशन ज़्यादा रहेगा और थोड़ा ओवर थिंकिंग के कारण प्रॉब्लम आ सकती है शाम के समय, इससे बचिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है, क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं, अच्छा होगा। बिजनेस, यहाँ पे भी दिन अच्छा दिख रहा है, कुछ ना कुछ आज अचीव कर पाएंगे, अच्छा कर पाएंगे। लव लाइफ, आज अपने आप को प्यार करने का दिन है, थोड़ा फोकस अपने ऊपर भी दीजिए। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिन है, नवविवाहित जोड़ों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, इंटीमेसी रहेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा नकारात्मक दिन दिख रहा है, अनिश्चितता भरा दिन दिख रहा है। सेहत के हिसाब से आपको डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक में चौथा स्थान अत्यंत बली है। आज जैसा मैंने कहा, इमोशंस थोड़े हावी रहेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम नमः शिवाय इस दिव्य मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। दिन अच्छा है, कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी, जो आपने यदि उसका सदुपयोग किया तो कुछ ना कुछ अच्छा उससे प्राप्त कर सकते हैं। भाग्य का साथ मिलेगा, प्रॉस्पेरिटी भरा दिन दिख रहा है, पैसों के हिसाब से भी कुछ अच्छा मिल सकता है और ऊर्जा भी काफ़ी सकारात्मक रहेगी। इन्वेस्टमेंट यदि किसी के थ्रू करते हैं तो अच्छा दिन रहेगा, अपने आप मत ट्राई कीजिएगा। आज कुछ ना कुछ प्राप्त अवश्य करेंगे, लाभ प्राप्ति, इच्छा पूर्ति का दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ी अनिश्चितता रहेगी, चीज़ें स्टेबल नहीं रहेंगी। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा सा नकारात्मक दिन दिख रहा है, थोड़ा सा लॉसेस हो सकते हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अच्छा दिन है, शांति भरा माहौल रहेगा। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक दिखा रहा है, थोड़ा सा आ, कुछ ऐसा रहेगा आप दोनों के बीच में जो थोड़ा उदासीन माहौल को करेगा। शायद एक्सपेक्टेशंस एक दूसरे की ही पूरी नहीं कर पा रहे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कुछ बदलाव आएंगे जिनको आप हैंडल नहीं कर पाएंगे। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम होती है, हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है, काफ़ी सकारात्मक ऊर्जा वैसे रहेगी, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता जाएगा वो थोड़ी बहुत कम होकर नकारात्मकता की तरफ जाएगी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है आपका लाइट ब्लू, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। चलते हैं Sagittarius यानी कि धनु की तरफ। चीज़ों को भूलना कभी-कभी बहुत अच्छा रहता है, इसको आपको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा। जो हो चुका वो हो चुका, जो लोग जा चुके जीवन से जा चुके, उनको भूल कर आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए, कुछ नया सीखने का प्रयास कीजिए। धन के संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। अपने तत्वों को, अपना तत्व ज्ञान जानने की कोशिश कीजिए, यानी कि आप क्या हैं, आपको क्या अच्छा लगता है, आपको क्या बुरा लगता है, आपके लिए क्या पॉजिटिव है, आपके लिए क्या नेगेटिव है, इन चीज़ों पर आज थोड़ा फोकस करेंगे, अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट अवॉइड कर सकते हैं। शाम के समय थोड़ा सा नेगेटिव, आपकी नेगेटिव तो नहीं कहूँगा, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सोच हो जाएगी आपकी, ये करना है वो करना है, और वो अचानक से कुछ ऐसा होगा जो आपको बहुत भ्रमित कर देगा शाम के समय। तो वहाँ पर कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है, एक लीडर बन के उभरने का मौका मिल सकता है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, कम्युनिकेशन पे ध्यान देना होगा। लव लाइफ, सौम्यता रखिएगा अपनी वाणी, अपने व्यवहार में। वैवाहिक जीवन, ऐसा लगता है जब साथ में रहते हैं तो झगड़ते हैं, जब दूर जाते हैं तो याद करते हैं। थोड़ी असमंजस की स्थिति आज बनी रहेगी। स्टूडेंट्स आगे बढ़ने के चक्कर में शॉर्टकट्स ले रहे हैं और ये आपको नेगेटिव रिजल्ट दे के जाएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में दूसरा स्थान अत्यंत बली है, तो जैसा मैंने कहा था पैसों के हिसाब से कुछ अच्छा हो सकता है, ये कंफर्म कर रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम नमः शिवाय इस दिव्य मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। कैप्रिकॉर्न यानी कि मकर की तरफ है, थोड़ा अपने ऊपर डिपेंडेंट रहे, दूसरों के ऊपर डिपेंडेंसी कम कीजिए। कुछ भ्रम की स्थिति चल रही थी जो कंफ्यूज कर रही थी वो दूर हो सकती है। थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा, थोड़ी स्टेबिलिटी लाने की कोशिश करेंगे इस समय अपने जीवन में, बहुत अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट तभी कीजिएगा यदि पूरे फोकस के साथ कर सकते हैं। यदि आधा दिमाग कहीं और है और उसके बाद इधर उधर से देखकर जल्दबाजी में आत्मा आपने आज इन्वेस्टमेंट कर दिया तो नकारात्मक प्रभाव देगा। तो यदि फोकस नहीं है बिल्कुल मत कीजिएगा। इच्छाएं आज बहुत प्रबल हो जाएंगी, वो थोड़ा नकारात्मक प्रभाव दे सकती हैं। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है, लेकिन थोड़ा अपने ऊपर विश्वास बढ़ाना पड़ेगा, इसकी कमी पिछले कुछ दिनों से हो रही है। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, आज कुछ बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक आपके बिजनेस में हो सकता है। आपकी ऊर्जा भी बहुत सकारात्मक रहेगी अपने बिजनेस के प्रति। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कुछ अचानक से मत कर दीजिएगा, इम्पल्सिव होकर कुछ किया तो नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा। वैवाहिक जीवन, गलत निर्णय ले रहे हैं, इससे थोड़ा बचिएगा, सोच विचार कर कर कुछ कीजिएगा। स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा दिन है, आज का दिन आपका अच्छा रहेगा, सकारात्मकता आपके पूरे जीवन में रहेगी। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थान ही अत्यंत बली है, तो जैसा मैंने कहा सकारात्मक ऊर्जा रहेगी, ये कंफर्म कर रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं कुंभ यानी कि Aquarius की तरफ। आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। बार बार रुक जाते हैं, थम जाते हैं, वो जो कंटिन्यूटी है वो ब्रेक हो जाती है। इस पर बहुत आपको काम करना पड़ेगा। थोड़े सेंसिटिव रहेंगे। अपनी बुरी आदतों को छोड़ने का दिन अच्छा है। अगर रिसेंटली पास्ट में कुछ अच्छा हुआ है तो उसको आज सेलिब्रेट कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट तभी कीजिएगा यदि किसी के थ्रू करते हैं। शाम के समय बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, थोड़ा परेशानी वाला समय रहेगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है। एक बैलेंस लाने की कोशिश कीजिए अपने प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ में। बिजनेस अत्यंत लाभकारी दिन है। आज शाम के समय स्पेशली बहुत पैसा आ सकता है। लव लाइफ आज थोड़ा सा अनस्टेबल सा दिन रहेगा। आप थोड़े थोड़े कंफ्यूज रहेंगे अपने पार्टनर के बारे में। यदि ऑलरेडी नकारात्मक समय चल रहा है आप दोनों के बीच में, बार बार सोचेंगे कि क्या इस रिलेशनशिप का कोई महत्व है या नहीं। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे दिन अच्छा है, कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स ओवर थिंकिंग बहुत करेंगे, इससे बचिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, इन्फेक्शन कोई तंग कर सकता है, आपके लिए उपाय यह है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। स्लीप डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम शंकराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है साठ प्रतिशत। हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ थोड़ा रिस्क लेना पड़ेगा इस समय जीवन में। आज का दिन खैर मंडे है, लेकिन 15 अगस्त है, कई लोगों की छुट्टी होगी ही। यदि आज का दिन रिलैक्सेशन में बिता सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। ज़्यादा कुछ मत कीजिएगा, अपने जीवन में थोड़ा रिलैक्सेशन लाएंगे तो अच्छा रहेगा। उससे आने वाले समय में पूरे हफ्ते में एक सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह रहेगा आपके पूरे जीवन में। तो आज रिलैक्सेशन पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। इन्वेस्टमेंट अवॉइड कर सकते हैं। जहाँ तक शाम के समय की बात है, किसी से मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है। एक चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सेटिस्फैक्शन की कमी रहेगी। यदि आप बहुत समय से सोच रहे हैं कि जॉब चेंज करनी है तो आप उसके बारे में प्लान बनाइए। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, भाग्य का साथ मिलेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अच्छा दिन है यहाँ पर भी, लेकिन थोड़ा समझ नहीं पाएंगे अपने पार्टनर को। आज कुछ वो ऐसी चीज़ें करेंगे जो इससे पहले उन्होंने नहीं करी थी। वैवाहिक जीवन एक दूसरे को जानने का दिन है, न केवल नवविवाहित जोड़ों के लिए जिनकी शादी को लंबा समय भी हो गया, जो व्यक्ति के जीवन में बदलाव आ रहे हैं उनको समझने का कोशिश कीजिए अगर समय मिलता है, क्योंकि इतना व्यस्त जीवन है, हम अपने अंदर आए बदलावों को ही नहीं समझ पाते, दूसरों में क्या समझ पाएंगे। तो आज का समय एक दूसरे को दीजिएगा समझने के लिए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अपने जीवन की बागडोर अपने हाथ में लीजिए, अभी दूसरों पर बहुत डिपेंडेंट है। सेहत के हिसाब से गले के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, कहीं ना कहीं से लाभकारी समाचार आ सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तो ये था 15 अगस्त 2022 का राशिफल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।